आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ ऐसे इजी हाउस क्लिनिंग टिप्स जिने अपनी हैपिट बना के मैं अपने घर को कटर फ्री रखने की कोशिश करती हूँ मैं हमेशा कहती हूँ कि मैं डेली अपने हाउस क्लिनिंग को वन अड़ा हाफ आर देती हूँ लेकिन डेली कुछ चीजों को अपनी हैबिट बना के कम टाइम में भी आप अपने घर को मैस फ्री रख सकते हैं क्लिनिंग करना कोई बहुत इंटरस्टिंग जॉब तो नहीं बट मैसी हाउस हमारी लाइफ में नेगिटिविटी और फ्रस्टेशन ही लेकि आता है क्योंकि अगर हाउस डिस ओर्गनाइज रहता है तो हम उस स्पेस को स्पेस ओफ रिलेक्सिशन नहीं मान सकते और बिना decluttering किसी भी प्लेस को clean और organize रखना मुश्किल ही नहीं impossible है लेकिन फुरानी चीज़ों को हम discard नहीं करते हैं और यही रीजन है कि हर रोज दुनिया भर का सामान हमारे घर में यहां से वहां move करता रहता है और result में हमें मिलता है एक messy home लेकिन हम इन सबसे free हो सकते हैं कैसे तो चलिए देखते हैं सबसे पहला step तो first of all आप खुद से promise करेंगी कि आने वाले 30 days आप अपने घर को declutter करने के लिए daily कुछ time देंगे और वो time 5 minute से लेके 15 minute तक हो सकता है और 30 days खुद को push करते हुए अगर आप ये सब कर गए तो वो आपकी habit बन जाएगी और उसके बाद life में कभी आपको अपना घर मैसी नजर नहीं आएगा 1% अगर माल लिया जाए कि आज आपका पूरा घर मैसी है और ये वीडियो देखने के बाद आप सोचें कि मैं आज ही पूरा घर declutter कर दूँगी और हो सकता है कि आप कर भी लें लेकिन उसके बाद आप इतना tired फिल करेंगी और कल से यही चीज़ करना आपके लिए उतना interesting भी नहीं रहेगा so always remember slow and steady wins the race और उसके लिए चलिए चलते हैं second step पे घर को हमेशा साफ रखने की habit बनाने के लिए start करें 5 मिनट से काफी दिनों से जो चीज़ें यहां वहां बिखरी पड़ी हैं उन्हें उठाने के लिए आपको motivation देगा आप ही के द्वरा सेट किया गया आ आप भी एक particular area से शुरू हो जाएं और हर चीज़ को one by one उनकी जगा पे रखते जाएं और 5 मिनट complete होते ही छोड़ दें और same ऐसा ही next ही भी करें यहां पे आप दो चीज़े देखेंगे एक तो timer की वज़ा से आपकी speed double हो जाएगी और दूसरा एक satisfaction मिलेगी कि at least घर का कर ही पाए यह idea अच्छा लगे तो slowly आप इसे 10-15 minutes तक increase कर सकते हैं और यह totally depend करता है आपकी energy और time पे अगर आपके बचे चोटे हैं तो रात को उनके सो जाने के बाद यही 5-10 minutes आप उस काम को दे सकती हैं चीजों को use करने के बाद उन्हें वापिस उसी जगा पे रखने में और यहाँ वहाँ फैंकने में कुछी seconds का difference होता है लेकिन उन्हीं चीजों को declutter करने और clean करने में वो extra time ले जाती हैं और उसी time को save करने के लिए make a habit to put the things back after using it तो अब जैसे ही किसी भी चीज को कहीं भी छोड़ के जाने का मन करें तो खुद को एक reminder दें कि यह इसकी place नहीं है और उसी वक्त उसे उसकी जगा पे रखतें और आप देखेंगे कि बस इतना सा करने में आपका कोई भी extra time नहीं गया बट क्यूंकि यह चीज अभी तक काफी मग यह ऐसी कोई चीज जो living room या दूसरे किसी room से relate करती है सो room से निकलते हुए हमेशा ख्याल रखें कि जाते हुए आपके हाथ खाली नहीं होने चाहिए सो find out कुछ तो ऐसा होगा जो आपके room में नहीं होना चाहिए यह habit आपके room को हमेशा neat and clean ही रखेगी laundry part handle करने में अगर हम थोड़े से भी week हुए तो यह हमारे घर में large mess फैला सकती है और यह कई बार हमारे साथ होता है कई बार जैसे ही हम bed पे या couch पे बैठने का try करते हैं तो देखते हैं कि वहाँ पे space ही नहीं है यूँकि वो space occupy है with lots of clothes तो इसका एक ही solution है सुनने में हो सकता है कि यह आपको उतना practical ना लगे but it really works amazingly 5 to 10 minutes का ही time लगता है अगर हम dry हो चुके clothes को साथ की साथ fold करके रख दें otherwise हम piles बनाते रहते हैं और वो करना और भी difficult होता चला जाता है फिर वही excuses सुबा करेंगे या फिर शाम को कल करेंगे या फिर परसो बट अगर साथ की साथ कर दिया जाए तो सोचेंग कि यह चीज़ कितनी satisfaction देती है कि चार दिन पड़े रहने वाले काम को हमने मिन्टों में ही done कर दिया I promise यह आपका साथा समय नहीं लेगा बात करें कपड़ों को आइरन करने की तो यह भी एक बहुती boring सा काम है और बहुत बार हम इसे भी टालते हैं यहाँ पर मैं अपना experience शेर करना चाहूंगी मेरे room में दो laundry baskets रहती हैं एक में dirty clothes दूसरी में वो clothes जो मुझे अभी iron करने है मैं कभी नहीं सोचती कि iron करने के लिए मेरे पास कितने clothes हैं और उनमें कितना time लगने वाला है मुझे daily बस 15 minutes कपड़ों को प्रेस करना है और जहां 15 minutes खतम हुए वही मेरा काम भी कतम और कपड़ों की हमारे पास कोई कमी नहीं है ऐसा नहीं है कि जो iron नहीं हुए है वो ही हमको पहनना है इस method को use करने का मेरा एक ही reason है because I don't like ironing so I convince my mind की बस 15 minutes की ही तो बात है और क्योंकि मैं alternate days पे clothes wash करती हूँ इसलिए मेरी ये trick 100% work करती है जिन कामों को आप टालते जा रहे हैं उसे इसी तरह time limit के साथ आप कर सकते हैं इसलिए laundry part इस तरह से complete करना मुझे काफी जाधा easy लगता है अगर सुबा उठते ही यहाँ वहाँ भागने की जल्दी में आपको लगता है कि अगर आपने अभी अपना bed set किया तो time waste हो जाएगा then you are wrong bed set करने में जाधा से जाधा एक से डियर मिनट का time लगता है और इतना करने भर से ही आप उठते ही अपना एक काम खतम कर लेंगे so bed से उठते ही bed set करने की habit बनाए and you will feel satisfied kitchen counter हमेशा clean रखने की ही कोशिश करें counter top पे पड़ा हुआ बहुत सारा सामान kitchen की look ही खराब कर देता है और ऐसी kitchen में काम करना भी मुश्किल हो जाता है चीजों को इस्तिमाल कर लेने के बाद उन्हें वहीं छोड़ देने की बजाए साथ की साथ उन्हें वापिस उनकी जगा पे रख दें try करें कि आपकी सारी grocery containers में ही fill हो जाए packets में रखने से सामान organize करने में तो थोड़ा मुश्किल होता ही है साथी वो unnecessary space भी carry करता है हाँ containers में fill कर लेने के बाद कुछ packets अगर बच जाएं तो try करें कि उन्हें भी आप organizing way में ही drawers में रखें kitchen में काम करते करते daily a cabinet को declutter and clean करने की habit बनाएं and trust me ये बहुत easy है हम कितनी बार kitchen में खड़े-खड़े खाना या चाए ready होने की wait करते हैं उतनी देर में हम एक पूरी cabinet या किसी cabinet की एक shelf या किसी drawer को clean कर सकते हैं ऐसा करने से आपकी kitchen का use होने वाला और ना use होने वाला सामान आपकी नजर में रहता है जिन items को आप use नहीं कर रहे हैं उन्हें immediately discard कर सकती हैं क्योंकि जो अभी use नहीं हो रहा वो in future भी use नहीं होने वाला neat and clean study space ही आपको comfortable और focused रख सकती है और इसे clean करना भी सबसे easy है लेकिन हमारी लापरवाही इस काम को भी बहुत मुश्किल बना देती है जैसे कि old books को library में donate करना है, notebooks, diaries और waste paper को साथ की साथ recycle करना है ये बात हम सब को पता है लेकिन फिर भी इस काम को साथ की साथ करने की बजाए हम अपनी study area को मैसी छोड़ देते हैं अगर बात करूं मैं किसी pen की, जो pen हम use कर रहे हैं अगर वो pen work नहीं कर रहा तो definitely वो next time भी work नहीं करेगा लेकिन फिर भी उसे immediately discard करने की बजाए वापिस हम उसे pen holder में रख देते हैं ये सोचके कि शायद वो next time work करेगा लेकिन याद रखें next time भी ये pen हमें frustration के इलावा कुछ नहीं देगा so throw it in the dustbin immediately और आज आप अपने study area से खितने pen निकाल के बिन में डालने वाले हैं ये आप से better कोई नहीं जानता तो ये सारी वो habits हैं जो हमारी daily life में बहुत सारे changes ला सकती हैं और काफी हद तक हम अपने घर को clean and organize रख सकते हैं otherwise घर को neat and clean रखना is not an easy job बट ये impossible भी नहीं है जूरत है तो बस थोड़े से active और alert रहनेंगी I hope इस वीडियो का कोई एक point तो आपके लिए helpful होगा If yes, then please click on like button to motivate me मिलती हूँ आपसे next वीडियो में Till then bye, take care and stay healthy